तरीके से करना है, उस पूरे प्लान के ऊपर ओवरव्यू लेंगे और उसी के हिसाब से प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे दो तीन तरीके के बच्चे हो सकते हैं। नंबर वन, जिसको सब कुछ आता है सिर्फ प्रैक्टिस करना है तो वो तो सेट पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। नंबर दो, जिनको कुछ चैप्टर आते हैं, कुछ चैप्टर आधा अधूरा आता है। नंबर तीन, जिसको सिर्फ पास ही होना है कि पास करने के लिए इतना हो जाए कि हम पास आउट हो जाए, ठीक है। आपका एग्जाम जो है वो 40 मार्क्स का आएगा, लेकिन आपको जो मार्क्स अलॉट होगा वो अलग-अलग है। तो मैं सबसे पहले, आपके पास तीन बुक है, आप ध्यान देना, number book one, number two, number three. मैंने सिंपल सी आपको बात बताया एक, कि हमें इस हिसाब से, कई बार हमारे माइंड का मेंटेलिटी ये है, इन पाँच दिनों में, चार दिनों में जितना ज्यादा आप अपने दिमाग से खेल जाओगे, जितना ज्यादा आप दिमाग के साथ कोऑर्डिनेट कर लोगे, उतना जल्दी आपका जिस बच्चे को आता है नहीं आता है अच्छे मार्क्स परफॉर्म कर देगा एग्जाम में। अब कुछ बच्चों का है यार चार दिन की छुट्टी है, तो वो चार दिन कब बीत जाएँगे ना, और फिर जब दो दिन बीत जाएँगे तो सोचेंगे सोचेंगे आप फिर उस दो दिन के लिए परेशान रहोगे कि वो दो दिन निकल गए, काश पढ़ लेता। अब उस दो दिन के लिए इतना परेशान हो गए कि एक दिन और निकाल दोगे कि यार दो दिन निकल गए, एक दिन निकल गए। इससे क्या हो जाएगा, आपका माइंड पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा और इसका रिजल्ट वही होगा, आपका एग्जाम अच्छे से अटेम्प्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले आज तारीख क्या, आपका एग्जाम कब है accounts का? तेईस, यानी मंडे। आज है हमारा वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, यानी पूरे चार दिन मैं मान लूँ, कोई कम तो है नहीं इसमें, तो चार दिन है, उसके हिसाब से आज का टारगेट और हर एक दिन का टारगेट आपको अच्छे से डिसाइड करना है कि क्या होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ, कुछ चैप्टर ऐसे हैं जैसे एनपीओ, पहले बुक की बात करें एनपीओ। अब एनपीओ में ये जो बताऊँगा ना, जिस बच्चे को एनपीओ पूरा अच्छे से आता है, ये चैप्टर आएगा कितने नंबर का एग्जाम में? दस नंबर का। ये हम स्टार्टिंग से कई बार डिस्कस कर चुके हैं। तो एनपीओ, कुछ बच्चों को बहुत अच्छे से एनपीओ आता है, वो तो पूरा एनपीओ कर ले तैयार दस नंबर का। एनपीओ में तीन ही टॉपिक है सर। सर एनपीओ में क्या-क्या टॉपिक है अगर आप सिंपल फॉर्मेट में बता दो तो एक है स्टॉक कंज्यूम सर, एक स्टॉक कंज्यूम के बाद हमारा आता है एक सब्सक्रिप्शन, और एक आता है हमारा income and expenditure account, income and expenditure account, और एक इसके अंदर डाल देते हैं फंड बेस्ड अकाउंटिंग।
और ये है हमारा दस नंबर। दस में से कंफर्म है पाँच का ये, कंफर्म है पाँच का ये। ये पाँच का तब तक नहीं कर सकते जब तक पूरा नहीं आता। इसमें बैलेंस शीट भी नहीं आ रहा, सिर्फ और सिर्फ आएगा इनकम एंड बैलेंस शीट का एक आध क्वेश्चन आप देख के जा सकते हो, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएगा बैलेंस शीट वाला, एक आध क्वेश्चन देख सकते हो, बाकी कमिटमेंट है cbse वालों का कि नहीं देंगे। अब बच गए ये दो चैप्टर, तो इसमें से आएगा तीन नंबर का, और इन दोनों में तीन नंबर में रहेगा चॉइस। मैंने इसलिए सब्सक्रिप्शन और फंड बेस्ड अकाउंटिंग किया, या तो fund based accounting stock consume, या सब्सक्रिप्शन स्टॉक कंज्यूम। कितने हो गए? पाँच और तीन, दो नंबर का कोई थ्योरी या दो नंबर का कुछ भी वो डाल सकते हैं। समझ में आई बात आपको? तो कुछ इस तरीके से ये पैटर्न कितने नंबर का डिसाइड होगा? दस का। अब सर यहाँ पे हर किस्म के बच्चे जिनको पूरा आता है वो तो पूरा कर लेंगे, लेकिन जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं स्ट्रेटेजी वाइज, तो सिर्फ आप एनपीओ को देख के भाग जाओगे ना तो फायदा नहीं है। आप स्टॉक कंज्यूम, अगर आप क्लासेस देख लेते हो दोबारा से, वीडियो डली हुई है, स्टॉक कंज्यूम हार्डली आपको एक घंटा लगेगा, खत्म। थ्री मार्क्स स्कोर करने के लिए वन आवर इन्वेस्ट करना मैं नहीं समझता कि कहीं लॉस है हमारा, ये हो जाएगा। हाँ, सब्सक्रिप्शन में कुछ बच्चों को दिक्कत होगा, स्किप कर दो। जिसको लग रहा है ना, शुरू से ही लग रहा है कि यार ये वाला टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, मत छेड़ो पहले, मत छेड़ो उसे, कोई दिक्कत नहीं है, हम बाद में निपटाएँगे इसको, चार दिन है उसके हिसाब से लेके चल रहा हूँ। फंड बेस्ड अकाउंटिंग जल्दी हो सकता है, मैं जिस पे राइट लगा रहा हूँ, ज्यादा कुछ है नहीं इसमें, तो इस टॉपिक को पकड़ लिया, मैं उस हिसाब से स्ट्रेटेजी लेके चल रहा हूँ। जिनको पूरा अच्छे से आता है वो तो पूरा करें, जिनको एनपीओ आता ही नहीं है, ये दो, दो टॉपिक आपने पकड़ना है, इस दो टॉपिक को करने के बाद आपको आगे बढ़ना है, समझे? इस दो टॉपिक को करा, चैप्टर हमारे लिए खत्म, और इस दो टॉपिक को करने के बाद तीन तो स्कोर हो गए। अगला चैप्टर है हमारा रिटायरमेंट। सर रिटायरमेंट में से एक क्वेश्चन पाँच नंबर का आना तय है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का या दो नंबर का आना तय है, ठीक है ना। अब इसको मैं कैटेगराइज करूँ तो इसमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं रिटायरमेंट में। सर दो टाइप का कौन सा? एक पूछा जा सकता है ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, या फिर पूछा जा सकता है रेशो। दूसरा आएगा आपका full fledge question. Full fledge question का मतलब समझ रहे हो, जिसमें बनाना पड़ेगा आपको रिसिप्ट, रिवैल्यूएशन और पार्टनर्स कैपिटल। इसके अंदर भी बैलेंस शीट वाला हमने क्वेश्चन किया हुआ है, लेकिन एग्जामिनर कहता है हम बैलेंस शीट नहीं पूछेंगे, नहीं पूछेंगे इसमें। एग्जामिनर का जो है कहता है बैलेंस शीट हम नहीं पूछेंगे। उनका टारगेट यह है कि सिर्फ और सिर्फ रिवैल्यूएशन और पार्टनर्स कैपिटल पांच नंबर में पूछा जाएगा, क्योंकि नंबर कम है उसके अकॉर्डिंग लेके चल रहे हैं। तो सर जिनको पूरा आता है, दो, दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे बैलेंस शीट के साथ। जिनको नहीं आता, जितना पूछा गया है उतना ही करके जाएंगे एग्जाम में। कैसे करेंगे उसके लिए भी वीडियो मैं प्रॉपर हर किसी को लास्ट में बता दूंगा किस तरीके से वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके अंदर, अब ये चैप्टर खत्म कर लिया, नालायक से नालायक स्टूडेंट और जिसको कुछ भी नहीं आता, दो पार्ट करा आगे बढ़ गया, एनपीओ खत्म, एनपीओ की टेंशन नहीं। जो बच्चा बोलता है दो तरीके, देखो आप कहीं सोच रहे थे यार एनपीओ चैप्टर छोड़ के जा रहे हैं, कहीं दस मार्क का छोड़ के जा रहे हो आप, कहीं स्ट्रेटेजी बना के तीन नंबर बचा लिए, नहीं आता। मान लेते हैं ऐसे भी बच्चे जो बोलते हैं भाई समझ ही नहीं आता सब्सक्रिप्शन क्या है, कोई बात नहीं, नहीं आता छोड़ो, पर दस क्यों गवा रहे हो जहां पे आप तीन बचा सकते हो, बचाओ ना वहां पे, तो ये बचा सकते हैं हम मार्क्स को, ठीक है। बाकी मैं वीडियो में मैंने बताया हुआ है, इस टाइम पे मैं जानता हूं कि काफी बच्चों ने कर रखा होगा, जो थोड़ी बहुत कसर होगी वो किस में होगी, आप लोगों के सब्सक्रिप्शन वाले पॉइंट्स में होगी। अब ये आगे रिटायरमेंट, रिटायरमेंट से क्या करें सर, पहले इस टॉपिक को डन करिए। ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल में कुछ ऐसा है ही नहीं रिटायरमेंट के अंदर, एडमिशन में थे बड़े सारे लंबे चौड़े, है ना, विड्रॉल ये वो, यहां पे तो बस एक हिडन गुडविल का कॉन्सेप्ट आएगा और कुछ नहीं है। और रेशो, रेशो भी इसका देखा था आपने, इतना कॉम्प्लिकेटेड रेशो है नहीं इसका। तो पहले ये टॉपिक खत्म करें सो that आपके कम से कम यहां पे पांच नंबर तो कंफर्म हो जाए। पांच का है ये भी, एक तीन का क्वेश्चन, एक दो का, ऐसे तरह वेरिएंट कर सकते हैं। मैं इसको तीन नंबर मान लेता हूं, सपोज करो, समझ रहे हो।
चैप्टर कितने का
चैप्टर उन्होंने स्पेसिफाइड नहीं किया, पूरा वेटेज बता दिया, दस का ये, बाकी उसके हिसाब से पूरा पूरा बता दिया उन्होंने। तो पहले देखो यहां पे समझ में आया, ये हो गया डन। जब ये डन हो गया हमारा तीन का, फुल वाला क्वेश्चन में क्या बनेगा, रिवैल्यूएशन पार्टनर्स के।
पार्टनर्स
अभी प्रैक्टिस जिसका पूरा अच्छे से तैयार है वो तो कर ले, साथ के साथ निपटा देगा वो तो। और जिसका बहुत अच्छे से तैयार नहीं है, फर्स्ट टाइम सिर्फ कर रहे हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ ये वाला पहले टॉपिक कर सकता है। मैं सभी बच्चों के लेके चल रहा हूं, जो जीरो लेवल पे है उसके अकॉर्डिंग भी बात कर रहा हूं मैं, तो वो सिर्फ ये टॉपिक करेगा, फर्दर मूव आगे।
ये वो टॉपिक है जिसमें से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, पूछेगा तो इससे में भी, लेकिन आप क्या फायदा कि इसके अंदर आप पूरा दिन खराब कर दो आज का। हम अगली स्ट्रेटेजी में बात करेंगे कल वाले दिन क्या करना चाहिए। अगर देखो मान लो इनकम एंड एक्सपेंडिचर लग जाता है, हम चौथे दिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर में लगाते हैं, जिसको कुछ नहीं आता फिर भी सब्सक्रिप्शन में दिमाग लगा रहे हैं या इनकम एंड एक्सपेंडिचर में दिमाग लगा रहे हैं, चौथे दिन कोई दिक्कत नहीं, बर्बाद हुआ, इससे इस, इतने तो कर चुके हैं, समझ रहे हो ना, इतने तो कर चुके हैं, जाने दो, ये बर्बाद हो गया दिन। लेकिन पहले दिन अगर आपका खराब हो जाएगा तो वो इंपैक्ट आपका स्ट्रेटेजी पूरा खराब कर सकता है। यानी हमने इसमें से ये वाला टॉपिक पिक कर लिया, ये वाला टॉपिक पिक कर लिया, सब्सक्रिप्शन आता है तो ठीक, नहीं तो छोड़ो, आगे फर्दर प्रोसेस करो, ये वाला टॉपिक पिक कर लिया, इस चैप्टर में से ये टॉपिक खत्म हो गया। अब आ जाते हैं डेथ। एग्जामिनर ने बोला है डेथ में से सिर्फ कैलकुलेशन पूछेंगे प्रॉफिट का और जर्नल एंट्री पूछ सकते हैं। तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, डन करिए फटाफट से, कुछ भी मुश्किल नहीं है। इसको अगर वीडियो से देख के करते हो ना, हार्डली आधा घंटा से पैंतालीस मिनट लगेगा, सब समझ में आ जाएगा। बुक के क्वेश्चन करिए, स्कैनर टेन ईयर जो भी है उसके करिए, समझ में आए। यानी हमने आज का टारगेट बता रहा हूं, ये भी कर लिया एक से डेढ़ घंटे में, ये भी पूरा रिवाइज हो गया एक से डेढ़ घंटे में, और ये भी रिवाइज हो गया मेरा पूरा खत्म डेथ। क्लियर? अब डिसोल्यूशन को अगर हम बांटे तो डिसोल्यूशन में से एक क्वेश्चन जो आएगा आपका वो आएगा जर्नल एंट्री के बेसिस पे, जो थ्री मार्क्स का या टू मार्क्स का दे सकते हैं। और एक पॉसिबिलिटी है कि डिसोल्यूशन का पांच नंबर का चॉइस इसके चॉइस में डाल दिया जाए, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, छोड़ के ही मत चले जाना बिल्कुल। तो सर डिसोल्यूशन में क्या करना है? डिसोल्यूशन में दो है, एक जर्नल के फॉर्मेट में है और एक है हमारा अकाउंट के फॉर्मेट में, जिसमें आप रियलाइजेशन अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और कैश अकाउंट। इसमें भी एग्जामिनर का कहना है कि हमारे कोशिश यही है कि सिर्फ हम रियलाइजेशन अकाउंट पूछेंगे, पार्टनर्स कैपिटल और कैश बुक के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं है, लेकिन आप करके तीनों जाना है इसमें। बाय चांस आपका रिटायरमेंट का क्वेश्चन टफ आया और ये ऑप्शन में आ गया तो ये कर पाओगे। तो सर क्या इसे अभी करेंगे? आज वाले दिन तो मैं इसको नहीं कहूंगा। जिसको आता है वो सीक्वेंस से खत्म करे, मैं अगेन कह रहा हूं, जिसको आता है एनपीओ पूरा खत्म, रिटायरमेंट डेथ सीक्वेंस से खत्म करते चले और उसके अंदर डिफिकल्ट डिफिकल्ट पॉइंट्स को रिमार्क करे और वो पूछे जिसको आता है। अब जिसको आता ही नहीं है तो वो उसको सीखने में अपना सबसे पहले इंपॉर्टेंट टाइम को खराब ना करे। जिसको डिसोल्यूशन आता है बिल्कुल डेफिनेटली करके खत्म करो, जिसको नहीं आता मैं आज वाले दिन के लिए क्रॉस लगा दूंगा, सीखने की जरूरत नहीं अभी फिलहाल, आज ही सीखेंगे, लेकिन किस स्टेप पे सीखेंगे उसकी बात करेंगे। आ जाते हैं इश्यू ऑफ शेयर्स, भाई सबसे सिंपल चैप्टर, इसमें अदर देन कैश का क्वेश्चन बनता है, इसके अंदर कोलेटरल सिक्योरिटी बनता है, issue of debenture on the terms of redemption और इंटरेस्ट, चार ही टॉपिक बनते हैं। आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। पाँच नंबर का एक क्वेश्चन लास्ट होगा, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होगा इसमें से, वो भी आसान हो गया। आपको एक क्वेश्चन दे देगा, बोलेगा नंबर ऑफ कितने डिबेंचर इशू होंगे, अदर देन कैश का दे दिया कि एक लाख की मशीनरी खरीदी, सौ रुपए की डिबेंचर है, बताओ नंबर ऑफ डिबेंचर एक नंबर में, तो एक लाख का मशीनरी है भाई, तो एक लाख डिवाइडेड बाय सौ, तो आ गए हमारे हजार डिबेंचर। तो इस टाइप से छोटे छोटे केस स्टडी पूछे जा सकते हैं। तो इसको बहुत मतलब कि मैं हर बच्चों को बोलूँगा कि इसको अच्छे से कर लो। इस चैप्टर को करने में आपको तीन घंटे लगेंगे। तीन घंटे कैसे? सबसे पहले बेसिक बेसिक एंट्री आप एक बार रिमाइंड करोगे एप्लीकेशन, उसके बाद इशू टर्म्स ऑन रिडम्पशन, उसके अंदर आपका एक घंटा लग जाएगा, कोलेटरल सिक्योरिटी मान लो एक घंटा, इंटरेस्ट में एक घंटा, तीन घंटे में आराम से कवर हो सकता है। तो ये आज के टारगेट में होना चाहिए आपका। कुछ बच्चे बोलते हैं यार शेयर कैपिटल वाला आता नहीं तो ये कैसे करेंगे, वो मन से परसेप्शन हटा दो। बेसिक एंट्री भी मैंने वीडियोस में बताई हुई है, उसके अकॉर्डिंग करिए आप। समझ रहे हो बात को? तो यानी देख रहे हो आप आज का टारगेट में क्या क्या था। एक तो ये वाला टॉपिक निपटाएँगे, इसमें से फंड बेस्ड निपटाएँगे, इसमें से ये वाला निपटा देंगे, इसमें से ये वाला तो बहुत जल्दी जरूरी है कैलकुलेशन वाला, तो यानी हम स्कोर कर पा रहे हैं थ्री मार्क्स, स्कोर कर पा रहे हैं थ्री मार्क्स सिक्स, स्कोर कर पा रहे हैं थ्री मार्क्स नाइन, चालीस में से नाइन स्कोर हो गया, स्कोर कर पा रहे हैं एट मार्क्स, नौ और आठ सत्रह, आज आज में सत्रह, फिफ्टी परसेंट पहुँच गए, बचे हैं तीन दिन। अगर आप ये कर लेते हो तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, कॉन्फिडेंस बढ़ गया भाई। और आज ही इसको भी कवर करेंगे, और इसको तो आप जानते ही हो कितना आसान है, एक दिन में हो जाएगा ये, लेंदी आज ही। कितने हो गए, बीस खत्म, फिफ्टी परसेंट एक दिन में कंप्लीट कर लिया। नाउ माइंड में कोई स्ट्रेस नहीं है, जिनको कुछ नहीं आता मैं उसके लिए बात कर रहा हूँ, ना कोई स्ट्रेस है माइंड में, ना कोई टेंशन है भाई, आधा सिलेबस खत्म। लेकिन जो बच्चा ये लटके गया यार एनपीओ भी नहीं हुआ, रिटायरमेंट भी नहीं हुआ, डिसोल्यूशन भी नहीं किए, बड़े बड़े चैप्टर रह गए, कैश फ्लो भी नहीं हुआ, जो ऐसे सोचेगा, दिमाग ऐसे ऐसे बोलेगा, वो तो रह ही जाएगा। जो बच्चा ऐसा सोच रहा है ना यार पहले एनपीओ बड़ा चैप्टर है निपटा लेते हैं, टाइम ज़्यादा है, बाद में मिले ना मिले, गया वो। अब देखो मैंने वो सारे टॉपिक्स निपटा दिए एक दिन के अंदर, जिसके अंदर ज़्यादा एफर्ट भी नहीं है, और बिल्कुल जिसका मान लेते हैं एफिशिएंसी जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है किसी भी रीज़न से, कोई भी रीज़न है, वो भी 50% एक दिन में कवर कर लिया। समझ रहे हो? तो ये स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करना है आज के दिन के लिए। अब कल जैसे ही ये सारे टॉपिक्स खत्म हुए, कहां से करने, इलिस्ट्रेशन करिए, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पे मत भागिएगा, स्कैनर करिए, और अगर सैंपल पेपर ले ही रखा होगा आपने तो सैंपल पेपर में से क्वेश्चन छांट के करिए। हर किसी का प्लेस फिक्स है, ये क्वेश्चन नंबर टू या क्वेश्चन नंबर फोर या फाइव पे मिलेगा हमेशा, हर किसी क्वेश्चन का प्लेस फिक्स है, उसके हिसाब से कर लीजिए उसको। आज का टारगेट हमारा डन हो गया। अब हम इसके क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिकल क्वेश्चन ना करें क्योंकि उसके अंदर आपको क्या होगा, बहुत सारे क्वेश्चन है और सिर्फ और सिर्फ एक तो आपके पास स्पेसिफिक होना चाहिए कि अगर हम फर्स्ट बुक कर रहे हैं ना तो आपके सामने स्टडी मटेरियल सिर्फ फर्स्ट बुक का होना चाहिए, ये नहीं कि तीनों बुक लेके बैठ गए तो उसमें क्या होगा, एनपीओ का नहीं हो रहा सब्सक्रिप्शन, चल यार आसान वाला कर लेते हैं, ये वाला उठा लेते हैं। अब इसके अंदर जब ये बुक उठाने लगे, इसमें करना ही क्या है, हटाओ ना, इसमें तो पता ही है, डिबेंचर देख लेते हैं, ठीक है ना। उससे क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, दिन खराब हो जाएगा। टारगेट भाई ये करना है और लिख के करना है, ये टारगेट लेके चलना। पहले फर्स्ट बुक उठाया, यही टॉपिक पिक किया, जिनको पूरा आता है अगेन कह रहा हूं वो तो सीक्वेंस से पूरा पूरा कट टू कट चैप्टर खत्म करे, उनको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। जिनको पूरा आता है उन्हें बस क्या करना होगा, एक तरीके से दो तीन क्वेश्चन बड़े बड़े उठाए, प्रैक्टिस किए, खत्म, और थोरली क्या करना होगा, टिक मार्क करने होगा, इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट को रीड आउट करना होगा। जिनको पूरा आता है वो क्या करेंगे, चार क्वेश्चन उठाए करें, आधे आधे घंटे में दो घंटे में खत्म हो गया चैप्टर। उसके बाद सारे इलिस्ट्रेशन में जो जो एडजस्टमेंट है उसको मार्क करते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए, अरे ये एडजस्टमेंट कैसे होगा समझ में नहीं आया, सर्कल लगा लिया, उसको सीख लिया, खत्म हो जाएगा उसका तो। लेकिन जिसको कुछ भी नहीं आता वो तो इसी स्टेप में चले। समझ गए माता? अभी डिसोल्यूशन छोड़ दिया। कल का टारगेट क्या रहेगा, कल वाले का टारगेट, कल का टारगेट की बात करूं, कल वाले टारगेट में अभी भी हम इसको नहीं हाथ लगाएंगे। हम क्या करेंगे, पहले इसको टारगेट करेंगे कल, यानी नेक्स्ट डे इसको टारगेट करना है अच्छे से। इसके साथ साथ हमें इसको टारगेट करना है नेक्स्ट डे, क्योंकि इन दोनों में पार्टनर्स कैपिटल तो लगभग लगभग वही है। रीवैल्यूएशन में प्रॉफिट एंड लॉस देखते हैं, ज्यादा लेंदी है नहीं, तो लगभग लगभग ना आपका थोड़ा कोऑर्डिनेशन बन जाएगा। तो एक तो ये टारगेट करना है नेक्स्ट डे, ये टारगेट करना है। इसके अंदर आपको ज्यादा टाइम लग सकता है और इसके अंदर भी ज्यादा लग सकता है, मान लो चार चार घंटे, तीन तीन घंटे, क्योंकि अभी चार दिन बचे हैं, बोर्ड का पेपर है तो आपने सिर्फ accounts ही पढ़ना है, दूसरा सब्जेक्ट तो मेरे हिसाब से अभी पढ़ना भी नहीं है, सिर्फ accounts पे फोकस करना है। समझ रहे हो बात को? तो आपने इस पे टारगेट किया, फिर इस पे टारगेट किया नेक्स्ट डे, यानी कल वाली बात करते हैं। अब कल वाले दिन में हमारे पास पूरे दिन में अगर ये दो चैप्टर कर लेते हैं ना, तो हमारे मान के चलो कम से कम अगर ये दो चैप्टर कर लेते हैं तो आठ, एट मार्क्स और डन हो जाते हैं। तो बीस और आठ कितने हो गए, अट्ठाईस। दो दिन में हम अट्ठाईस नंबर कर चुके हैं।
तो बोल सकते हैं कि हमारी मतलब कि है सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं लग रही स्ट्रेटेजी भाई? दो दिन में अट्ठाईस मार्क्स का फॉलो किया, डन जी, चल चलो कोई बात नहीं। बारह नंबर का रह रहा है, बारह नंबर तो वैसे भी हम लास्ट दो दिन बचे हैं, उसके अंदर कुछ ना कुछ करके बारह में से तो हम कम से कम तो छह सात तो ले ही लेंगे। पेपर कितने का छूट गया? बारह में से चलो कुछ नहीं आता, हम ये नहीं कर रहे यार बहुत टफ है हटाओ, फिर भी सात नंबर का कैश फ्लो खड़ा है। ये बहुत सिंपल सा चैप्टर, सिंपल सा टॉपिक, कैश फ्लो अभी सात नंबर का है ये। अगर सात और पांच बारह की बात करें, ठीक है ना, हमारे अट्ठाईस नंबर हो चुके हैं, बारह नंबर ही तो मिसिंग है। बारह नंबर की बात करें, बारह नंबर के लिए दो दिन है, अगले वाले दिन कैश फ्लो को दे दिया पूरा। इसके लिए अगर मान लेते हैं लास्ट वाले दिन समय भी पूरा बीत जाए तो दिक्कत नहीं है। तो पैंतीस नंबर ये स्ट्रेटेजी फॉलो करना है। तो आज पहले सिंपल सिंपल टॉपिक निकालना है। एग्जाम में कहा जाता है कि बच्चों का जो मेंटेलिटी होता है, ज्यादा बच्चे जो स्मार्ट बच्चे होते हैं ना, वो एक एक दो दो नंबर वाले पहले क्वेश्चन पकड़ेंगे। जो ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करते हैं वो सात सात आठ आठ नंबर वाले पकड़ेंगे, उसमें पेपर छूटता पक्का है। अब दो नंबर देखो, मान लो आपके दो दो नंबर के क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन करोगे छह नंबर का। अब छह में से मान लो एक क्वेश्चन गलत हो गया, चार पक्के। आपने एक छह नंबर का क्वेश्चन उठाया, वो गलत हो गया, कहां मिला नंबर हमें? नहीं मिला ना, एक दो देके हटा दिया। तो छोटे छोटे जितने मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं ना, हमेशा मार्क्स स्कोरिंग में वही मदद करता है। तो सेम आज का स्ट्रेटेजी समझ में आ गया, कल का भी स्ट्रेटेजी हमारे पास पूरा दिन, और कल देखो दो ही चैप्टर दिए हैं, टाइम बचेगा। हाँ, लेकिन आज का जब स्ट्रेटेजी हमने फॉलो किया है तो कल आज वाले स्ट्रेटेजी को कम से कम दो घंटे देने हैं प्रैक्टिस के लिए। भाई आज हमने ये सारा चैप्टर कर लिया, कल एक बार रिवाइज करेंगे। कहां रिवाइज करना है? जो रजिस्टर पे काम किया है ना, और ज्यादा टाइम नहीं लगना है। मैं तो दो घंटे बहुत बोल दिया मैंने आपको, बीस से पच्चीस मिनट ये कर लिया, इसके अंदर ये था, इसके अंदर रेशो में ये ये पॉइंट कवर किया। आज डिटेल में पढ़ोगे और कल थोरोली पढ़ोगे। इसके बाद इसके अंदर ये था, हाँ स्टॉक कंज्यूम के अंदर इधर होगा, ऐसे होगा, तो ये ये आएगी सारी चीजें, वो चीज करी, खत्म। फिर हम स्टार्ट करेंगे, चलो अगला टारगेट, समझ गए। दूसरे दिन में ये खत्म, तीसरे दिन जो मैं टारगेट लेके चल रहा हूं, थर्ड डेज मैंने किसको टारगेट में लिया है? थर्ड डेज मैंने टारगेट में लिया है कैश फ्लो स्टेटमेंट पहले, सबसे लास्ट में हम इसको करेंगे। कैश फ्लो स्टेटमेंट में भी एग्जामिनर का कहना है कि हम कैश फ्लो स्टेटमेंट तीनों भी पूछ सकते हैं, जिसमें एडजस्टमेंट दो ही पॉपुलर हैं, एक इंटरेस्ट वाला और एक आपका प्रोविजन फॉर टैक्स वाला और एक तीसरा एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन वाला। सारी क्लासेस लाइव सेक्शन में पड़ा हुआ है आपका।
देखने का तरीका क्या होना चाहिए कैश फ्लो स्टेटमेंट में? लाइव सेक्शन में जाओगे, जिन्होंने कोर्स बाय कर रखा है, लाइव सेक्शन में जाओगे, पहले वीडियो नंबर वन देखना है, और जिनको कैश फ्लो स्टेटमेंट नहीं भी आता ना, मैं कैश फ्लो स्टेटमेंट करवा भी रहा हूँ सुबह सुबह बीकॉम वाले बच्चों को। तो एक तो
बीकॉम के साथ पढ़ेंगे क्या?
एक फर्स्ट उसमें से वीडियो, सेकंड, थर्ड और वीडियो नंबर सेवन, पहले ये देखें उसमें कैश फ्लो वाले में जो वीडियो मैंने डाला हुआ एप्लीकेशन में, पहले ये वीडियो देख लें जिससे कैश फ्लो का फॉर्मेट झंझट खत्म, फॉर्मेट पूरा समझ में आ गया, ये ऐड होगा, लेस होगा, यहां जाएगा, यहां जाएगा, पहले ये। उसके बाद आप वीडियो नंबर क्या करें, फोर फाइव सिक्स देख लें, चैप्टर खत्म। फोर फाइव सिक्स में क्या करवाया, ओनली एडजस्टमेंट। आप देखोगे वैसे वीडियो को क्लिक करोगे, लेकिन मैं आप सभी को बोलूंगा दो तीन और सात एक साथ ही करें, इसमें पूरा फॉर्मेट है, क्योंकि मैंने करवाया कैसे था, पहले ऑपरेटिंग करवाया था, फिर काफी टाइम के बाद इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग करवाया। तो अब वो टाइम नहीं है, पहले ऑपरेटिंग फिर बाद में करेंगे इन्वेस्टमेंट। आपने ऑपरेटिंग किया, ऑपरेटिंग इन, इसमें मैंने ऑपरेटिंग का फॉर्मेट बनाया है, इसके अंदर मैंने क्या करा है, समझाया है ऑपरेटिंग के फॉर्मेट को, और इसमें मैंने इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग बनाया है। तो तीनों एक साथ देख लोगे सो that के आपका होगा पूरा फॉर्मेट ही खत्म। उसके बाद फिर कुछ क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन करने, बुक में से तिरतालीस से लेके पचास तक क्वेश्चन कर लो, उससे बाहर आ ही नहीं सकता कैश फ्लो स्टेटमेंट। तिरतालीस से लेके पचास, ये टारगेट कब लेके चलोगे आप? कल नहीं, परसों। हाँ, अगर आपको लगता है कि कल रिप्लेस कर देना चाहिए सर, जिसका कैश फ्लो तो हमें अच्छे से आता है, तो वो या तो आप रिप्लेस कर दो किससे, रिप्लेस कर दो रिटायरमेंट वाले से या डिसोल्यूशन वाले से, और अपना टाइम बचा लो। अगर कोई बच्चा एक्स्ट्रा एफर्ट लगा रहा है तो वो तीनों टॉपिक कर सकता है परसों वाले दिन, कल वाले दिन। अब इसके अंदर एक पार्ट रह गया जर्नल। जर्नल एंट्री आपको तब तक अच्छे से समझ में नहीं आएगा जब तक के अकाउंट नहीं समझ में आएगा। जर्नल एंट्री के हालांकि दो से तीन क्लासेस मैंने बनाई है और उसके अकॉर्डिंग समझ में आ जाएगा और आप इसको जर्नल एंट्री को इजीली करोगे। ये भी हमेशा पूछा जाएगा और हो सकता है जर्नल एंट्री पांच नंबर का भी पूछा जाए, ऑप्शन में दे दे रिटायरमेंट के, तो उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो आज का टाइम देखिए आपके पास पूरा टाइम अवेलेबल है। मैं आप सभी को बोलूंगा कि टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना, लग जाना है, जैसे स्ट्रेटेजी वाई बताया उस तरीके से करना है। तो आज अगर मैं पूछूं कि मैं ये चैप्टर करा देता हूं, ये नहीं, आपका जो डाउट निकल के आएगा ना आज वाले टॉपिक में, वो निकल के आएगा कब, कल।
तो कल मैं जो मैं 10 बजे क्लास लूँगा आपका, उसमें क्या लूँगा? आज वाले सारे डाउट खत्म। समझ में आ गई बात? और कोई बच्चा बोलता है सर रिटायरमेंट का कोई एडजस्टमेंट समझ में नहीं आ रहा, वो भी बता दूँगा। जो जो डाउट होंगे मैं चैप्टर वाइज उठाऊँगा कि भाई किसी को स्टॉक कंज्यूम में डाउट, ये क्वेश्चन नहीं आ रहा सर, खत्म। किसी को इसमें डाउट जिसको नहीं आ रहा, खत्म। मैं इसकी बात नहीं करूँगा। कोई बच्चा बोले सर क्वेश्चन नंबर 25 बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा, तो उसमें पता ही क्या होगा, मैं क्वेश्चन नंबर 25 में तो लग तो जाऊँगा, उसके अंदर आधा घंटा 45 मिनट होगा, उसके चक्कर में काफी स्टूडेंट भी बैठे रहेंगे और मेरा भी एक घंटा जाएगा और आपका आउटपुट नहीं निकलेगा, आपका पर्पस सॉल्व नहीं होगा फिर। समझ रहे हो ना बात को? तो कल वाले डाउट की मैं सेशन की बात करूँ तो इसका ले सकते हैं, क्योंकि मैं वही डाउट कल लेना पसंद करूँगा जो मैंने टारगेट बताया है और मैं क्विकली आपका सॉल्व कर पाऊँ, जिससे मेरा भी टाइम और आपका, और क्योंकि होता क्या, एक बच्चे का डाउट मैं सॉल्व कर रहा हूँ, किसी ने बोला 24 में लगा हुआ हूँ, बाकी बच्चे सोच रहे हैं यार आज का टाइम खराब, मैं उनके भी टाइम के बारे में सोच रहा हूँ, उनका तो सोचना है ना, तो उस स्ट्रेटेजी से। तो इसका डाउट मैं कल नहीं लूँगा, मैं इन दोनों का लूँगा। सर इसका डाउट डेफिनेटली फटाफट पढ़ना है, रेशियो नहीं आया, 4-5 मिनट में क्वेश्चन डन हो जाएगा। इसके बाद इसका नहीं लूँगा, कैलकुलेशन प्रॉफिट 5 मिनट में हो जाएगा। यानी अगर मैं इफेक्टिवली कल अगर 1.5 आवर्स, डेढ़ घंटे का भी टॉक क्लास रखूं ना, तो आपके पूरे के पूरे जो कि बन रहे हैं 50% एग्जाम 20 नंबर के डाउट सॉल्व, लेकिन बशर्ते आपको कर क्या होगे तो मिलेगा, ठीक है। इसके बाद इश्यू ऑफ डिबेंचर का क्विकली लिया जा सकता है डाउट। इसके बाद कॉमन साइज में बहुत बच्चों को डाउट होगा नहीं, लेकिन पी एंड एल वाले में होगा। इसके अंदर भी ऑप्शन आएगा, या तो कंपैरेटिव आ जाएगा या कॉमन साइज, दोनों एक एक आएगा। बैलेंस शीट पी एंड एल कुछ भी आ सकता है। पी एंड एल के अंदर आपको पी एंड एल का फॉर्मेट पता होना चाहिए, बैलेंस शीट के अंदर आपको पहले से एग्जामिनर बना के देगा,
बैलेंस शीट देते हो।
ठीक है ना। तो ये है हमारा सारा टारगेट। तो कल कितने बजे क्लास, मैंने पहले ही बताया, कल क्लास होगी 10 बजे, और 10 बजे जो मैंने टिक किया है, इनफैक्ट मैं ये वीडियो भी क्या करूँगा, यूट्यूब पे अपलोड कर दूँगा, आप सभी के साथ लिंक शेयर कर दूँगा, सो that कि आपको पता चल जाए कैसे करना है, नहीं करना है, विदाउट एडिटिंग, कोई एडिटिंग वगैरह नहीं करूँगा क्योंकि टाइम है नहीं, एडिटिंग करने में पूरा दिन निकल जाता है। तो मैं as it is video upload कर दूँगा यूट्यूब पे, जो कि आपको पता चल जाए। और जो बच्चे बैठे हैं वो नोट कर लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाएगा क्या क्या करना है। या तो एटलीस्ट वो टॉपिक हमें नोट कर लेना चाहिए जो हम कल आज करने वाले हैं घर जाके, वो टॉपिक, और उससे इतने मार्क्स के कवर होंगे। जिन बच्चों का पूरा सिलेबस हो गया उन सभी को एक ही इंस्ट्रक्शन दूँगा कि सैंपल पेपर डेली एक सॉल्व करेंगे। सैंपल पेपर सॉल्विंग के लिए मैंने क्लास में टाइम बता दिया कितने बजे आना है, साढ़े सात। साढ़े सात बजे आओगे, सैंपल पेपर सॉल्व किया आपने, दस बजे क्लास लिया, घर चले गए, आपका एक सेट पेपर भी प्रैक्टिस हो गया। और अगर इन छोटे छोटे डाउट्स निकले तो ये डाउट, अगर कोई बच्चा बोलता है सर हमारे तो डाउट्स नहीं है इसमें, जो सैंपल पेपर सॉल्व कर रहे हैं, जिन्होंने पूरा सिलेबस कर रखा है, वो घर जाइए और अगले टॉपिक की प्रैक्टिस करके कल टेस्ट देने आइए, ठीक है ना। सिर्फ उन्हीं बच्चों का मैं टाइम यहां पे लूँगा जिनको इसमें जरूरत है जेन्युइनली। तो चलिए फटाफट नोट करिए।
फ़ोटो खींचे।